नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dinesh kumar। एक बार फिर मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Decalcification के बारे में, और Decalcification के बारे में अधिकतर लोगों को मालूम है, लेकिन इसमें practical note मैं आपको दे रहा हूं, तो इसको आप डिटेल में ज़रूर समझिएगा और जब आप काम करेंगे लैब में तो आपको बहुत सारा नॉलेज इस वीडियो के द्वारा मिलने वाला है। इसके साथ साथ जो है आपके कॉम्पिटिशन एग्जाम में सवाल बनता ही है Decalcification से, और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, तो इसको समझना बहुत ज़रूरी है, इसलिए आप कंप्लीट वीडियो देखिए और समझिए और नोट्स भी ज़रूर बना लीजिएगा। तो Decalcification के बारे में हम डिटेल में इसमें देखते हैं। और सबसे पहले इंट्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो स्पष्ट है, Decalcification का स्पष्ट मतलब होता है कैल्शियम को हटाना, ठीक है। तो जितने भी बोन वाले बायोप्सी जो आते हैं हमारे पास, तो उनमें क्या होता है, माइक्रोटोमी करने के लिए आपको पता होगा कि माइक्रोटोमी करने के लिए अगर टिश्यू हार्ड होगा या फिर बोन वाला टिश्यू होगा तो माइक्रोटोम के नाइफ से वो कटेगा नहीं और आपका सेक्शन प्रॉपर तरीके से नहीं आ पाएगा और आपका नाइफ जो है एक ही बार में डैमेज हो जाएगा। तो उसको आपको कैसे करना है, इसके लिए अपने को क्या करना है, सबसे पहले अगर कोई हार्ड टिश्यू आया है या फिर बोन वाला टिश्यू आया है तो उससे सबसे पहले आप कैल्शियम को रिमूव कर दीजिए। जब कैल्शियम उसके अंदर से रिमूव हो जाएगा तो आपका टिश्यू जो है ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। तो ये सारा प्रोसेस जो है वहाँ के लिए हो रहा है, ये प्रोसेस Decalcification. जब आपका टिश्यू सॉफ्ट हो जाएगा तब आप उसका Tissue processing स्टार्ट करेंगे और उसके बाद ब्लॉक बनाएंगे, उसके बाद कटिंग करेंगे तो आसानी से आपका ब्लॉक जो है कटिंग हो जाएगा। लेकिन सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, कैल्शियम को उसका रिमूव करना पड़ेगा। तो ये सारा प्रोसेस है इंट्रोडक्शन का। और इसमें जो है जितने भी आपके बोन वाले टिश्यू आते हैं, पहले ही मैंने बताया था, तो जब ग्रॉसिंग करते हैं उस समय जो है वहाँ डिसाइडेड किया जाता है कि आ, कौन से टिश्यू वाले बिट्स में जो है बोन वाला पार्ट है, तो उसको नोट डाउन करके ग्रॉसिंग पेपर जो होता है उसमें नोट डाउन कर लेते हैं और आपके रजिस्टर में भी नोट डाउन करते हैं कि कौन सा सेक्शन हो सकता है कि एचपी नंबर आपने पैंतीस डाला था और उसका डी वाले सेक्शन में बोन था, तो आप वहाँ मेंशन करेंगे कि डी वाला सेक्शन हमारा बोन वाला है और उसको Decalcification के लिए प्रोसेस में रखा गया है। तो आपको ये यादगारी के लिए रहेगा, बाद में आप दो दिन बाद जब देखेंगे उसमें और प्रोसेस उसका करेंगे तो आपको याद रहेगा कि पैंतीस नंबर का डी का Decalcification का प्रोसेस है और उसके बाद उसको वहाँ से प्रोसेस करेंगे और बाद में उसका रिपोर्टिंग जाता है। तो इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है, ठीक है। तो प्रिंसिपल इसमें बहुत सिंपल है, जो इनसॉल्यूबल कैल्शियम सॉल्ट रहता है वो जो है कन्वर्टेड हो जाता है आपके सॉल्यूबल कैल्शियम साल्ट में, ठीक है। तो जो डिकैल्सिफाइंग एजेंट जो आपके पास होते हैं अलग-अलग, तो उसके द्वारा जो है ये प्रोसेस होता है और आपका टिश्यू इसके दौरान क्या हो जाता है, सॉफ्ट हो जाता है या मुलायम हो जाता है। तब जा कर के आप इसको फर्दर प्रोसेस जो होता है आपका Tissue processing और एम्बेडिंग वाला, वो सारा प्रोसेस इसमें होता है। अब हम इसमें देख लेते हैं आपका सैंपल का टाइप जो है कौन-कौन से होगा, तो ये आपके ऑब्जेक्टिव्स यहाँ से बन सकते हैं, इसलिए आप इनको याद रखिएगा। तो Decalcification के लिए आ, आपके पास लैब में कौन-कौन से सैंपल आ सकते हैं, तो बोन बायोप्सीज जो आते हैं, specimen received by histopathological laboratories are, biopsy सबसे पहले आएगा, तो उसमें ओपन बायोप्सी होगा, बोन मैरो ट्रेफाइन बायोप्सी, ठीक है, तो ये सब आते हैं। उसके बाद बोन सेक्शन वाले में आएंगे आपके सेक्शन फ्रॉम बोन ट्यूमर्स और ट्यूमर्स प्रोड्यूसिंग ऑस्टियोड और कॉन्ड्रियोड, ठीक है, तो ये सब आएंगे। उसके बाद section from bone underlying soft tissue tumours such as, जैसे कि मैंडिबल हो गया, ठीक है, तो ये सारी चीज़ जो है इसमें आते हैं। तो इन केसेस में जो है आपको Decalcification का प्रोसेस करना है। तो ये तो डायरेक्टली आपके पास आते ही है, तो इनको जो है आपको ध्यान में रखना है। ग्रॉसिंग का प्रोसेस जब पैथोलॉजिस्ट करते हैं तब हमें जो है वो बता देते हैं कि ये बोन वाला आपको भी समझ में आ जाता है वो तो, तो इनको आपको Decalcification की प्रोसेस करनी होती है। तो मटेरियल की हम बात कर रहे हैं तो मटेरियल में इसमें आपका ग्लास बीकर आ जाएगा 500 ml का और उसके कैपेसिटी वाला, और मेजरिंग सिलेंडर आपका एक लीटर का, और लेड पेंसिल आपका लेबल करने के लिए, और सीजर्स चाहिए, ग्लव्स चाहिए, मास्क चाहिए और एप्रॉन चाहिए, ठीक है। तो ये सब आपके मटेरियल्स हो गए। और उसके बाद ten percent aqueous nitric acid for hard bone के लिए इस्तेमाल करते हैं। और उसके अलावा गुडिंग एंड स्टीवर्ट फ्लूइड जो है ये आपका Decalcification जो बोन मैरो होता है उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसको याद ज़रूर करिएगा, ठीक है। अगले हम पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। इसमें अब रिएजेंट की बात कर लेते हैं। तो ये मैं प्रैक्टिकली बता रहा हूँ, बाकी डिकैल्सिफाइंग एजेंट मैं अलग से वीडियो बना दिया हूँ, वो आप ज़रूर मेरे चैनल पर जाकर देखें, आपको डिटेल नॉलेज मिल जाएगा। तो इनका जो कंपोजिशन है वो ज़रूर याद करिए आप और इनको याद रखिए आप, इनमें से पूछ सकता है और बेसिक है, यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं। तो डिकैल्सिफाइंग एजेंट्स जो होते हैं, रिएजेंट इसमें concentrate nitric acid, formalin forty percent, distil water, formic acid, ये सारी चीज़ों की ज़रूरत आपको पड़ेगी। अब प्रिपरेशन कैसे करना है रिएजेंट को, ten percent formal nitric acid का अगर आपको बनाना है तो concentrate nitric acid ten M L ले लेना है और उसके बाद टेन परसेंट फॉर्मलिन आपको नाइन्टी एम एल लेना है। ध्यान रहे ये जब एसिड का आप इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ही सावधानी रखना है, मैं पहले ही आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो एसिड के साथ बिल्कुल भी थोड़ी बहुत भी लापरवाही आपको नहीं करना है, प्रॉपर तरीके से आप प्रिकॉशंस रखिए और जब भी आप काम करते हैं तो आपको जो है अपने खुद का ख्याल रखना है। अगर एसिड का थोड़ा बहुत मात्रा भी अगर आपके शरीर में, आपके बॉडी पार्ट्स में गिरता है तो आपको नुकसान बहुत ज़्यादा हो जाएगा। इसलिए जो है इसको प्रिपरेशन करते समय आप पूरी सावधानी के साथ करें, ये मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो प्रैक्टिकल जब भी आप करेंगे, ये सारी चीज़ें बनाएंगे तो आपको बहुत सारा सावधानी रखना है, क्योंकि एसिड के साथ आप ये सारी चीज़ें बना रहे हैं। गुडिंग एंड स्टीवर्ट फ्लूइड की अगर हम बात करें तो फॉर्मिक एसिड आपको पाँच एम एल चाहिए, distil water ninety M L, formalin आपको फोर्टी परसेंट पाँच एम एल चाहिए। तो ये सारी चीज़ जो है प्रोसेस है और इनको बनाने के बाद इनको अच्छे से मिक्स कर दें, उसके बाद इनका इस्तेमाल आपको करना है। अगले प्रोसेस की तरफ चलते हैं। इनमें कुछ नहीं है, जो भी बोन वाला बिट्स जो है आपके पास आया है तो हो सकता है वो छोटा भी हो सकता है और बड़ा वाला बिट्स भी हो सकता है, तो उसके लिए अलग अलग प्रोसेस आपको करना पड़ेगा। तो आफ्टर ग्रोसिंग जो है, ग्रोसिंग के बाद आपके पास टिश्यू आता है और उसको जो है आपको ग्लास जार में रख देना है, जिसमें Decalcification का एजेंट्स जो है आपके पास है, Decalcification के लिए आप रख देंगे। और उसके अंदर जो है लार्जर टिश्यू है तो ten percent formal nitric acid आपको इस्तेमाल करना है, और स्मॉल टिश्यू है तो उसके लिए गुडिंग एंड स्टीवर्ट फ्लूइड आप इस्तेमाल कर सकते हैं, तो आसानी से आपका Decalcification का प्रोसेस हो जाएगा। तो ये हो सकता है आपका ऑब्जेक्टिव भी बन जाए, तो इसलिए जो है आप ये पॉइंट भी आप याद कर लें, मैंने पहले ही बता दिया था। और नंबर ऑफ़ कैसेट्स जो हैं आपको डीकेल के लिए जो भी आप रखते हैं उसको रिकॉर्ड में रखना है। बायोप्सी प्रोसेसिंग जो रिकॉर्ड होता है मैं पहले बता चुका हूँ आपको। और जो टिश्यूज़ होते हैं, ठीक है, उनको Decalcification हुआ है या नहीं हुआ है उसको जो है आप चेक कर सकते हैं। आपके पास अगर आ, कोई भी नीडल वगैरह है तो उससे जो है पिन से आप प्रिक करके देख लीजिए और आपको जो है वहाँ से पता चल जाता है कि वो Decalcification हुआ है कंप्लीट या नहीं हुआ है, ठीक है। तो आसानी से जो है वो प्रिक हो जाता है। और उसके अलावा जो बोन मैरो है जनरली आपका जो है Decalcification कंप्लीट हो जाता है एक से दो दिन के अंदर। और लार्जर टिश्यू है तो Decalcification कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, जैसे ही आप रिमूव करते हैं डीकैल्सीफाइंग एजेंट से और नाइट्रिक एसिड से, तो उसको जो है वाश करना है आपको तीन से चार घंटे तक रनिंग टेप वाटर के अंदर उसको वाश करना है। इसके पीछे बहुत बड़ा रीज़न है, तो वो भी आप जो है नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको बता देता हूँ क्या कारण है। तो अच्छे तरीके से उसको वाश करना है ताकि आपको जो है कोई भी परेशानी ना हो, और ये प्रोसेस जो है बहुत अच्छे तरीके से होना चाहिए, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। तो जो भी वॉशिंग की प्रोसेस है वो नेसेसरी है, इनकम्प्लीट नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा होता है, ठीक है, तो आपके स्टेनिंग में प्रॉब्लम होगा, जो भी डीकैल वाला सेक्शन होगा उसमें। और उसके बाद जो है जैसे कि न्यूक्लियर स्टेन है हेमेटॉक्सिलिन, तो ये यहाँ पर जो है आपको प्रॉब्लम हो सकता है, इसलिए जो है आपको इस बात का ध्यान रखना है कि प्रॉपर तरीके से उसकी वॉशिंग होनी चाहिए। और उसके बाद अगर इनकम्प्लीट Decalcification हुआ है तो आपका कटिंग जो होगा प्रोसेस वो प्रॉब्लम करेगा वहाँ पर, मैंने पहले बता चुका हूँ आपको। इससे क्या होगा, जो भी आपका टिश्यूज़ है वो अगर आपका प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ तो जो भी आपका माइक्रोटोम नाइफ में जो है वो डैमेज होने के चांसेस हैं, वो मैंने आपको बता दिए। और उसके बाद जो है प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ है तो दोबारा से आपको जो है टेन परसेंट नाइट्रिक एसिड में आप डाल सकते हैं, five percent nitric acid, depend करता है वो आपके कैल्शियम कैल्सिफिकेशन का ये जो है प्रोसेस, ठीक है, तो उसके ऊपर भी ये डिपेंड करता है कि आप कितना इस्तेमाल करना है। तो जो भी लेबल आप Decalcification के लिए डालेंगे और बहुत सारे एक साथ अगर डाल रहे हैं तो उसमें तो लेबल आपको करना पड़ेगा, तो उसको सबसे पहले आपको पैराफिन में डिप करना है ताकि ये प्रोटेक्ट करे आपको एसिड से, ठीक है। तो उसके उससे जो है ये प्रोटेक्शन आपको दे देगा। तो जो भी आप लेबलिंग उसके साथ कैसेट के साथ डालेंगे, टिश्यू जो होता है उसके साथ, तो उसमें आपको सबसे पहले लेबल को क्या करना है, पैराफिन में डिप करना है, उसके बाद आपको रखना है, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो ये भी ऑब्जेक्टिव आपका बन सकता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। और उसके बाद जो है मैंने बता दिया है सावधानी, ये तो आपको याद रखना ही है। जो भी टिश्यू है उसको केयरफुली जो आपको हैंडल करना है। जब आप चेक करते हैं और Decalcification हुआ है नहीं हुआ है तो उस समय जो है आपको बहुत ज़्यादा सावधानी रखना है। किसी भी तरीके से आपको जो है हार्म ना पहुँचे एसिड के द्वारा, तो उस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। और टिश्यू को भी जब आप चेक करते हैं कि Decalcification के प्रोसेस कंप्लीट हुआ है नहीं हुआ है, तो उसको भी हाँ, नुकसान ना पहुंचे उस बात का भी आपको विशेष ध्यान रखना है। तो प्रॉपर तरीके से आपको जो है प्रैक्टिकली नॉलेज लेना है, तब आपको जो है ये ज़्यादा क्लियर समझ में आएगा। तो ये पॉइंट थे कुछ इंपॉर्टेंट जो मेरे को आपको बताना था। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में आया होगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर भी करें अपने दोस्तों में। चैनल पे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.